मुझे बहुत खुशी है कि सब लोग आगे आके दूसरों की जान बचाना चाहते हैं हर धर्म के लोग, चाहे हो किसी भी धर्म के हो किसी भी जात के हो सब लोगों के मन में एक जजबा है कि मेरी जान बची अब मैं किस तरह से दूसरों की जान बचा सकता हूँ मेरे मन में एक विचार आ रहा था मैं सोच रहा था कि कल को अब जब मैं पिछले कुछ दिनों से लोगों को ब्लड डोनेट करने के लिए प्लाजमा डोनेट करने के लिए इतना हम लोग इनको प्रुचसाहित कर रहे हैं तो मेरे मंद में एक विचार आ रहा था कि कल को कोई पेशेंट मान लेजे हिंदू है और बहुत सीरियस है हो सकता उसको मिसल्मान का प्लाजमा उसकी जान बचाए मान लेजे कोई पेशेंट मिसल्मान है बहुत सीरियस है हो सकता किसी हिंदू का प्लाजमा हिंदू के शरीर का प्लाजमा उसकी जान बचायए भग्मान में जब धरती बनाई थी तो उसनी तो इंसान बनाए थे हर इंसान की दो आखें एक जैसा शरीर है लाल रंग का खून है उसी किसम का प्लाजमा है भग्मान में तो हमारे बीच में कोई दिवार पैदा नहीं की भगवान ने तो किसी किसम के ये धर्म वो धर्म हमारे बीच में किसी किसम की खाई पैदा नहीं की ये तो सब हमी लोग ने की हुई है करोना होता है तो सब को होता है ना करोना तो हिंदू को भी होता है मुसल्मान का प्लाजमा हिंदो को भी बचाता है तो फिर ये दिवारे हम लोगों ने आपस में क्यों पैदा कि हुई है कम से कम ये करोना की बिमारी से हम ये सीख तो ले सकते हैं अगर हमारे देश के सब लोग हिंदो, मुसल्मान, सिख, खेसाई, जैन, बौध, हम सब मिलके एक साथ काम करेंगे, प्यार और महबबत से काम करेंगे, तो ये देश को कोई नहीं हरा सकता, इस देश को इस देश के सामने पुरी दुनिया को जुकना पड़ेगा, हमारा देश इतना अच्छा है और अगर हम बट गए, आपस में लड़ते रहे, तो फिर कोई उमीद नी बचती है, तो मुझे लगता है, इस से हमें ये सबक लेना चाहिए, अगर आपके मन में कभी भी किसी कोई दुर्भावना आती है, किसी दूसरे धरम के विक्ति के प्रती, तो ये सोच लेना कि हो सकता है, उसका प्लाजमा कल को आपके काम आए और आपके जिंदगी बचाए थैंक यू